नमस्कार, मैं नीलाक्ष वत्स लोकबात में आपका स्वागत करता हूँ। आज भाई दूज है, कार्तिक मास के पाँच दिवसीय त्योहारों का आखिरी दिन। आइए जानते हैं भाई दूज के बारे में।
भाई दूज का पर्व भाई बहन के स्नेह, त्याग और समर्पण का प्रतीक है। इस दिन भाई बहन अपने प्यार भरे रिश्ते को और प्रगाढ़ करते हैं। इस दिन बहनें अपने भाई की लंबी उम्र और उनकी समृद्धि की कामना करती हैं। भाई दूज, जिसे भबीज, भाई टीका और भाई फोटा के नाम से भी जाना जाता है, एक विशेष त्यौहार है जिसे भारत में भाई और बहन के बीच बंधन मनाने के लिए मनाया जाता है। कार्तिक के हिंदू महीने में शुक्ल पक्ष के दूसरे चंद्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। भाई दूज रक्षाबंधन के समान है, जब एक भाई और बहन एक दूसरे के लिए प्रार्थना करते हैं, लंबे जीवन और उपहारों का आदान प्रदान करते हैं। भाई दूज एक ऐसा त्यौहार है जो एक भाई और बहन के बीच के बंधन का जश्न मनाता है। यह दिवाली के दो दिन बाद मनाया जाता है। पाँच दिनों तक चलने वाले महापर्व दिवाली के आखिरी दिन भाई दूज का त्यौहार मनाते हैं। भाई दूज के कई क्षेत्रीय नाम हैं। उत्तर भारत में इसे आमतौर पर भैया दूज के रूप में जाना जाता है और दिवाली के दो दिन बाद मनाया जाता है। नेपाल में इसे भाई टीका कहते हैं, जबकि इसे पश्चिम बंगाल में भाई फोटा के नाम से जाना जाता है। दक्षिण में जहां इसे यम द्वितीया के रूप में मनाया जाता है, वहीं भाई बीज, भद्रद्वितीया, भृत्यदैत्य या भोगिनी हस्त भोजमुम के नाम से भी जाना जाता है। शास्त्रोक्त मान्यता है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को बहन यमुना ने अपने भाई यमदेव को घर पर आमंत्रित किया था और सत्कारपूर्वक भोजन करवाया था। इस आयोजन से नारकीय जीवन जी रहे जीवों को यातना से छुटकारा मिली थी और वे तृप्त हो गए थे। पाप मुक्त होने के साथ ही वह सभी सांसारिक बंधनों से भी मुक्त हो गए थे। उन सभी जीवों ने मिलकर एक महोत्सव का आयोजन किया जो यमलोक के राज्य को सुख पहुंचाने वाला था। इस कारण यह तिथि तीनों लोकों में यम द्वितीया के नाम से प्रसिद्ध हुई। लोकबात की ओर से सभी दर्शकों को भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएं।